मैं आप सबको बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहती हूँ कि आप सब इतना समय निकालकर यहाँ पर आए हैं। और मुझे खास तौर से बहुत प्रसन्नता है कि मैं देख रही हूँ कि ये बीच का जो ब्लॉक है ये पूरी तरीके से हमारी मातृशक्ति को समर्पित कर दिया गया है। इस पूरे ब्लॉक में मैं देख रही हूँ हमारी माताएं बहनें बड़ी संख्या में बैठी हुई हैं, तो आप सबको भी बहुत बहुत मैं प्रणाम करती हूँ।
बेप्रा चौधरी अपना दल जिंदाबाद जिंदाबाद।
और हमारे
बेप्रा चौधरी Anupriya Patel जिंदाबाद जिंदाबाद। बेप्रा चौधरी Anupriya Patel जिंदाबाद जिंदाबाद। बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारे अपना दल के कार्यक्रमों की एक खासियत होती है कि इसमें हमारी माताओं बहनों की बड़ी संख्या में बहुत बढ़ चढ़ के हमेशा भागीदारी होती है। मैं जिस भी जनपद में जाती हूँ माताओं बहनों का मुझे बहुत ढेर सारा प्यार मिलता है। तो आज मैं यहाँ भी देख रही हूँ कि गांव से, घरों से निकलकर सभी महिलाएं यहाँ पर आई हुई हैं और बहुत बहुत मैं आपको धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि आपके आने से हमारी ऊर्जा और कई गुना बढ़ जाती है और हमारी बहुत सारी माताओं बहनों को और बेटियों को भी प्रोत्साहन मिलता है कि वे घरों से निकले और पार्टी संगठन के लिए राजनीतिक सामाजिक जीवन में आकर काम करें। आपकी उपस्थिति उनके लिए बहुत प्रेरणादायक होती है। और देखिए इसी प्रकार से आपके बीच से निकलकर हमारी रेखा वर्मा जी यहाँ पर है, हमारी गीता वर्मा जी यहाँ पर है, हमारी बहन शिल्पी द्विवेदी चलकर आई है लखनऊ से, वो भी आपके बीच नई नई निकल के, वो भी घर से निकल के इतनी दूर दूर तक पूरे प्रदेश में दौरा कर रही हैं। तो आप सबकी उपस्थिति के अपने मायने हैं, इसलिए मैं आप सबसे यही कहूंगी कि कभी भी पार्टी का कोई भी कार्यक्रम हो, आप सभी इसी प्रकार बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए और परिवार के जो पुरुष सदस्य हैं वो भी महिलाओं को रोके नहीं, उनको और बढ़ चढ़ के उनको प्रोत्साहन दें कि वो इस तरीके के कार्यक्रमों में जरूर आती रहे। देखिए क्या बात है, देखिए हमारी बहन के नारे लगाने का उत्साह देखिए। तो आज के इस अवसर पर साथियों, आप सभी जानते हैं कल छब्बीस नवंबर एक बहुत महत्वपूर्ण तारीख, संविधान दिवस। छब्बीस नवंबर को सन उन्नीस सौ उनचास में हमने अपने देश के स्वतंत्र भारत के संविधान को अंगीकार किया और दो हज़ार पंद्रह से भारत की सरकार ने एक नई परंपरा की शुरुआत की कि हमारे आने वाली पीढ़ियां इस दिन के महत्व को जाने, क्योंकि देश, हमारी सारी व्यवस्थाएं देश की भारत के संविधान से ही संचालित होती हैं और इसलिए यह तिथि इतनी महत्वपूर्ण है छब्बीस नवंबर की कि हमारे देश की आने वाली पीढ़ियां, हमारे देश का जो भविष्य है वो इस तिथि को भूले नहीं। इसलिए दो हज़ार पंद्रह से भारत की सरकार ने ये शुरुआत की कि हम हर वर्ष संविधान दिवस को मनाएंगे। और कल भी देश की संसद के अंदर जो हमारा केंद्रीय कक्ष है, जो हमारा सेंट्रल हॉल है, जहां लोकसभा और राज्यसभा सभी के हमारे जो सांसद हैं एक साथ इकट्ठा होकर बैठते हैं, उस स्थान पर महामहिम राष्ट्रपति जी की उपस्थिति उपस्थिति में हमारे उपराष्ट्रपति जी, माननीय प्रधानमंत्री जी, लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के सभापति महोदय की उपस्थिति में संविधान दिवस मनाया गया कि हम सब इस महत्व को जाने जो हमारी ये संविधान की किताब हमारे राष्ट्र निर्माताओं ने, हमारे संविधान निर्माताओं ने हमें सौंपी है, हम उसके महत्व को जाने, क्योंकि हमारा देश जो अलग अलग प्रांतों में, अलग अलग बोलियों में, अलग अलग भाषाओं में, अलग अलग जाति धर्म के लोगों में बटा हुआ है, उन सबको एकता के सूत्र में पिरोने के लिए और सभी के हितों के संरक्षण की जो व्यवस्था है वो संविधान रूपी इस ग्रंथ के अंदर, इस पवित्र ग्रंथ के अंदर हमारे राष्ट्र निर्माताओं ने सुनिश्चित की है। और इसी संविधान के अंदर जो हमारे देश का दबा कुचला पिछड़ा दलित शोषित पीड़ित आदिवासी समाज है, उसके हितों के संरक्षण की व्यवस्था भी इसी संविधान के अंदर की गई है। आज जिस महानायक को हम याद कर रहे हैं, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय वी पी सिंह साहब, आज उनकी पुण्यतिथि है और उन्होंने अपने जीवन काल में, अपने प्रधानमंत्रित्व काल में एक ऐसा ही अहम निर्णय किया था। नब्बे के दशक में मंडल आयोग को लागू करके उन्होंने देश की पिछड़ी जातियों को, पिछड़े वर्गों को सत्ताईस प्रतिशत के नौकरी और शिक्षण संस्थानों में प्रतिनिधित्व के लिए एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया था। इसलिए हम उन्हें मंडल के महानायक के रूप में आज याद कर रहे हैं। उनका ये निर्णय इतना महत्वपूर्ण था कि उस निर्णय के बाद पिछड़ी जातियों में जन्म लेने वाले, ऐसे परिवारों में जन्म लेने वाली बहुत सारी प्रतिभाओं को देश के शिक्षण संस्थानों से लेकर देश की सरकारी नौकरियों में प्रतिनिधित्व मिला, उनकी भागीदारी मिली, उनका सम्मान सुनिश्चित हुआ, आगे बढ़ने के और उनका भविष्य उज्जवल बनाने के रास्ते, मार्ग प्रशस्त हुआ, वो रास्ते खुले। तो ये एक बहुत बड़ा निर्णय था और ये हमारे संविधान से निकल कर आया। इसी प्रकार हमारे संविधान में हमारे राष्ट्र निर्माताओं ने जो देश की अनुसूचित जाति जनजाति के लोग थे, उनके लिए आजादी के बाद साढ़े बाईस प्रतिशत के प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया और इन व्यवस्थाओं के कारण ही आज धीरे धीरे करके जो हमारा दबा कुचला समाज है वो आगे बढ़ पा रहा है। अपना दल जिसका गठन यशाकाई डॉक्टर सोनेलाल पटेल जी ने किया, इसी उद्देश्य से किया कि जो हमारा हाशिए पर पड़ा हुआ तबका है, जो हाशिए पर पड़ा हुआ समाज है, वो कैसे जीवन में आगे बढ़े, विकास की मुख्य धारा से जुड़े और उसका भविष्य उज्जवल हो। और उन्होंने सदैव लोकतंत्र के सभी स्तंभों में दबे कुचले समाज की उनकी आबादी के अनुपात में प्रतिनिधित्व की बात को आगे रखा। उन्होंने कहा कि देश की विधायिका के साथ साथ, यानी राज्यों की विधानसभा और देश की लोकसभा और राज्यसभा के साथ साथ देश की न्यायपालिका में, देश की मीडिया में, देश की कार्यपालिका में जो दबा कुचला समाज है उसकी भागीदारी होनी चाहिए। यही लोकतंत्र की सार्थकता को सिद्ध करेगा। और अपना दल का जिस दिन से गठन हुआ है उस दिन से निरंतर हम सभी साथी ये प्रयास कर रहे हैं कि सामाजिक न्याय की जिस चिंतन धारा को लेकर यशाकाई डॉक्टर सोनेलाल पटेल जी चले थे, हम उसको दिन प्रतिदिन मजबूत करें। आज हमारी ये पार्टी अपना दल उत्तर प्रदेश के सदन में भी है। हमारे साथी जो आपको इस मंच पे नजर आ रहे हैं, डॉक्टर जमुना जी के रूप में, जैकी जी के रूप में, और हमारे बहुत सारे अन्य विधायकगण आज उत्तर प्रदेश के सदन में हैं अपना दल के इस केसरिया नीले परचम को लेकर। हमारे जैकी जी उत्तर प्रदेश की सरकार में मंत्री के रूप में भागीदार हैं। इसी प्रकार देश की संसद में भी आज अपना दल की भागीदारी है। लोकसभा में हमारे दो सदस्य हैं, मैं स्वयं लोकसभा में हूं और हमारे आदिवासी जनजाति समाज से आने वाले माननीय पकौड़ी लाल कोल जी, वो हमारे पार्टी के दूसरे सांसद हैं जो लोकसभा में चुनकर पहुंचे। तो आज हम उत्तर प्रदेश की सरकार में ही नहीं बल्कि देश की सरकार में भी भागीदार हैं। और मजबूती के साथ मैं आप सभी से कहना चाहती हूं कि हमारे जो भी साथी देश देश और प्रदेश के सदन में हैं, वो अपना दल की सामाजिक न्याय की विचारधारा से जुड़े हुए हर विषय को बड़ी मजबूती के साथ सड़क से लेकर सदन के अंदर तक उठाने का काम करते हैं। पिछड़ों, कमेरों, दलितों, शोषितों के हितों से जुड़ा हुआ ऐसा कोई विषय नहीं है जिसको सदन के अंदर उठाने से अपना दल कभी भी पीछे हटा। आज हम मजबूती से आपके बीच ये बात कहते हैं कि हमारे जितने भी साथी आपको उत्तर प्रदेश की विधानसभा में दिख रहे हैं या हमारे दो साथी जो देश की लोकसभा में हैं, हम निरंतर ये मांग करते आ रहे हैं कि हमारे ये जो प्रतियोगी परीक्षाएं राज्यों की होती हैं उसमें हमारे जो पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी हैं, जो हमारे अनुसूचित जाति जनजाति के अभ्यर्थी हैं, आज एक अजीब किस्म की विसंगति पैदा हुई है कि राज्यों की तमाम प्रतियोगी परीक्षाएं जो हो रही हैं नौकरी पाने के लिए, उसमें जो हमारे पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी हैं, जो हमारे अनुसूचित जाति जनजाति के अभ्यर्थी हैं, उनको सामान्य वर्ग से ज्यादा कट ऑफ अंक लाने पड़ रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी विसंगति है और इसका समाधान हमारी सरकारों को करना चाहिए। ये बहुत बड़ा चिंतन का विषय है, क्योंकि अगर जो वर्ग शोषित रहा, पीड़ित रहा, दबा कुचला रहा, अगर उसको की आरक्षण की व्यवस्था हमारे संविधान निर्माताओं ने बनाई थी, उस उस पूरी व्यवस्था का कोई औचित्य ही नहीं रह जाता है। अगर आपको और भी ज्यादा कट ऑफ अंक लाने पड़ जाते हैं तो यह गंभीर चिंतन का विषय है। और अपना दल निरंतर इस बात को कह रहा है कि हमारी सरकार को या हमारी राज्यों की जो तमाम सरकारें हैं, जो प्रतियोगी परीक्षाएं राज्यों के अंतर्गत होती हैं, इस विसंगति को दूर करने की दिशा में कदम उठाना चाहिए। आज हमारे प्रदेश के अंदर हमारे बहुत सारे छात्र हैं जो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण के नियमों का जो उल्लंघन हुआ है उसके लिए लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं। अपना दल निरंतर, मैं आपको विश्वास दिला के जाना चाहती हूँ, हो सकता है कि जिले से भी बहुत सारे छात्र हो, बहुत सारे अभ्यर्थी हो जो इस विषय से पीड़ित हो, जो इस विषय के लिए आंदोलन कर रहे हो। मैं आपको विश्वास दिला के जा रही हूँ कि अपना दल निरंतर उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले के निस्तारण के लिए और आरक्षण के नियमों की जो अवहेलना हुई है उसको ठीक करने के लिए सरकार के साथ और हमारे सहयोगी दल भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के साथ बातचीत कर रहा है और इस विषय का समाधान जरूर होगा, ये मैं आपको विश्वास दिला के आज जाना चाहती हूँ।
बहन अनुप्रिया पटेल जिंदाबाद जिंदाबाद।
इस प्रदेश के अंदर, इस देश के अंदर पिछड़ों के, शोषितों के हितों से जुड़ा हुआ ऐसा कोई विषय नहीं है जिसमें अपना दल कभी पीछे हटा है।
बहन अनुप्रिया पटेल जिंदाबाद जिंदाबाद।
हम निरंतर देश की लोकसभा के अंदर ये मांग कर रहे हैं कि जिस तरीके से हमारे देश के अंदर हमारे जनजाति भाइयों के कल्याण के लिए भारत सरकार ने एक अलग जनजाति कल्याण मंत्रालय बनाया हुआ है, हमारे अल्पसंख्यक समाज के कल्याण के लिए एक अलग से अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय बना हुआ है, उसी प्रकार से भारत सरकार के अंदर पिछड़ा वर्ग की एक बड़ी आबादी को देखते हुए, और चूंकि आबादी बड़ी है इसलिए उनके बहुत सारे विषय भी हैं और उनके विषयों पर सही तरीके से सरकार का ध्यान भी जाए, उनका समाधान भी हो और पर्याप्त सरकारी बजट भी हमारे पिछड़ा वर्ग के कल्याण के लिए उन तमाम विषयों को मिले। इन बातों को ध्यान में रखते हुए भारत की सरकार हमारे जो पिछड़ा वर्ग के लोग हैं उनके लिए केंद्र सरकार के अंतर्गत एक अलग मंत्रालय का गठन करने के बारे में विचार करें। इस बात के लिए भी हम लगातार संघर्ष कर रहे हैं। साथियों, हमारे देश की न्यायपालिका, यशाकाई डॉक्टर सोनेलाल पटेल जी हमेशा कहते थे कि हमारे देश की न्यायपालिका जो है, हमारी लोअर कोर्ट से लेकर हमारे सुप्रीम कोर्ट तक, आज हमारी लोअर कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक सबसे ज्यादा मुकदमे हम लड़ते रहते हैं, न जाने कितने हमारे मुकदमों का निपटारा नहीं हो पाता क्योंकि जजेस की कमी है।
हमारे अपना दल की ये मांग है और निरंतर हम इसके लिए संसद में संघर्ष कर रहे हैं कि देश की न्यायपालिकाओं में लोअर कोर्ट से लेकर हमारे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक जजेस की संख्या में जो कमी है उसको देखते हुए और न्यायाधीशों के पद पर सामाजिक विविधता लाने के लिए, यानी न्यायाधीशों के पदों पर भी समाज के हर वर्ग से प्रतिभावान नौजवान युवा युवती वो अपनी प्रतिभा के दम पर न्यायाधीशों के पदों पर पहुंचे, इसके लिए देश के अंदर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज यानी भारतीय न्यायिक सेवा का गठन होना चाहिए। अगर हमारे देश के अंदर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज के एग्जाम हो जाएंगे, अभी कॉलेजियम सिस्टम है जिससे हमारे जजेस के परिवारों से ही लोग निकलते हैं और जज के पदों पर बैठ जाते हैं, लेकिन भारत के अंदर लोकतंत्र है और न्यायपालिका लोकतंत्र का एक मजबूत स्तंभ है। इसलिए जरूरी है कि अगर देश की तमाम नौकरियों में देश के किसी भी परिवार का बेटा या बेटी किसी प्रतियोगी परीक्षा को उत्तीर्ण करके अपनी प्रतिभा के दम पे, अपनी योग्यता के दम पे अगर वो देश की किसी भी प्रकार की नौकरी में पहुंच सकता है, तो हमारे देश की न्यायपालिकाओं में भी ऐसा प्रावधान होना चाहिए कि एक ऐसी प्रतियोगी परीक्षा बनाई जाए, भारतीय न्यायिक सेवा बनाई जाए कि देश के गरीब, अमीर, दलित, पिछड़े, शोषित, सामान्य किसी भी परिवार में यदि कोई प्रतिभावान बच्चा है तो उस परीक्षा को उत्तीर्ण करके उसको देश की लोअर कोर्ट से लेकर उच्चतम कोर्ट तक न्यायाधीश के पद पर बैठने का मौका मिले। ऐसी व्यवस्था की वकालत अपना दल करता है। इन तमाम विषयों को लेकर हमारा संघर्ष जारी है और आज चूंकि समय कम है इसलिए मैं आपसे बस इतना ही कहने चाहिए कहने के लिए आई हूं कि चुनावी रणभेरी अब बहुत जल्द बजने वाली है। आप जानते हैं कि बहुत समय नहीं रह गया है। उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत जल्द चुनावों की घोषणा होने जा रही है और आप सब मानसिक रूप से तैयार भी हैं। हमारा प्रदेश इतना बड़ा है, चार सौ तीन सीटें हैं। पूरे देश के अंदर उत्तर प्रदेश का चुनाव एक कौतूहल का विषय होता है। पूरे देश के मतदाता की और आम जनमानस की नजरें होती हैं कि उत्तर प्रदेश में क्या होने जा रहा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर अस्सी लोकसभा सीटें हैं, चार सौ तीन विधानसभा सीटें हैं, इतना बड़ा राज्य है, बाईस करोड़ की आबादी है, देश का पांचवा सबसे बड़ा राज्य है। तो आखिर कैसे यहाँ के जो आप मतदाता हैं अपने अपने प्रदेश की राजनीति में क्या परिवर्तन करने जा रहे हैं, मतदाताओं के मन में क्या है, ये सबके लिए कौतूहल का विषय होता है। और इसीलिए धीरे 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 करके चुनाव तो उत्तर प्रदेश में होने जा रहे हैं, लेकिन कहिए तो पूरे देश के अंदर एक कौतूहल का विषय बना हुआ है और सियासी पारा धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। मैं आज आप लोगों के बीच में आई हूँ सिर्फ यही अपील करने के लिए कि आप सबका स्नेह और आशीर्वाद हमें निरंतर मिलता रहा है। आप सबका इतना सारा वोट, आप सबका इतना समर्थन मिला, इसलिए आज हम प्रदेश के सदन में मौजूद हैं। लेकिन हमें प्रदेश के सदन में अपना प्रतिनिधित्व बढ़ाना है और ये आप लोगों के समर्थन, आपके अमूल्य वोट से ही संभव होगा। इसलिए सम्मानित साथियों, मैं आपसे सिर्फ इतना ही अपील करूंगी कि जितना भी आपका जोश है, जो अपना दल के लिए आपका प्यार है, इसको आपको बना के रखना है, क्योंकि आने वाले चुनाव में अपना दल का जो भी प्रत्याशी आपके बीच में आएगा, हम भारतीय जनता पार्टी के साथ सहयोग में मिलकर चुनाव लड़ेंगे। जो भी सीट हमारे खाते में आएगी उसकी घोषणा हम कुछ समय में कर देंगे, लेकिन जो भी अपना दल का प्रत्याशी बीच में आएगा, आपके बीच में, आप सबको उसको भारी से भारी मतों से विजयी बनाकर हमारे प्रदेश के सदन में भेजने का काम करना है। और उसके लिए मैं ये भी कहना चाहूंगी कि हमारे संगठन के भी जो कील कांटे दुरुस्त होने बाकी हो, अभी मैं समझती हूँ कुछ कमी है, तो वो कील कांटे दुरुस्त करने में आपको हमारे जिले के संगठन के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों का भी सहयोग करना है, क्योंकि अगर हमें एक एक बूथ जीतना है तो हमारे एक एक बूथ पर हमारे अपना दल का सिपाही तैनात होना चाहिए। और वो सिपाही कहाँ से आएगा? वो सिपाही आसमान से नहीं आएगा, वो सिपाही हमें आपके बीच में से ही निकाल के मिलना है। इसलिए मैं आप सभी समर्थकों से ये कहना चाहती हूँ कि जहां भी किसी भी बूथ पर हमारे ये जिले के जितने कार्यकर्ता जिनके मैंने आपके सामने नाम लिए, ये आपके बीच में पहुंचेंगे, आपका सहयोग मांगेंगे, आपसे कहेंगे कि हमको कोई ऊर्जावान बेटा या बेटी दे दीजिए हमारे संगठन के लिए, तो आपके परिवारों के अंदर, आपके घरों के अंदर, आपके आस पड़ोस में, आपके गांव में, दूर दराज के गांव में जो भी ऐसा क्रांतिकारी साथी आपकी नजर में हो जो अपना दल का झंडा लेकर संघर्ष करने के लिए तैयार हो, मैं आप सबसे अपील करना चाहती हूँ कि ऐसे क्रांतिकारी साथियों को, बेटे और बेटियों को आप अपना दल के जिले के संगठन को सौंपने का काम कीजिएगा, ताकि ये हमारे साथियों की जब पूरी फौज तैयार हो जाए, पूरी सेना तैयार हो जाए, तो हम पूरी मजबूती के साथ जो उत्तर प्रदेश का चुनावी रण होने जा रहा है उसमें पूरी मजबूती के साथ लड़ सके और लड़ ही नहीं सके बल्कि प्रदर्शन बेहतरीन करते हुए जीत कर हम अपने अपना दल के परचम लेकर उत्तर प्रदेश की विधानसभा में पहुंचने का काम करेगा। लोकतंत्र में संख्या बल ही सब कुछ होता है, ये आप सबसे छिपा नहीं है। आज हम नौ की ताकत में हैं और दो की संख्या में हैं, तब भी हमने अपनी लड़ाई में कोई कमी नहीं छोड़ी है। लेकिन जरा सोचिए कि अगर चार सौ तीन के सदन में हम नौ से और कुछ ज्यादा बढ़ जाएंगे और पाँच सौ पैंसठ की लोकसभा में दो से और कुछ ज्यादा बढ़ जाएंगे आने वाले समय में, ये तो चौबीस की बात है, अभी तो बाईस पे निगाह रखिए, तब अपना दल कितनी और मजबूती के साथ आपकी लड़ाई लड़ने का काम करेगा, इसकी कल्पना करें। तो संख्या बल बढ़ाना है, चुने हुए जनप्रतिनिधियों को बढ़ाना है, और ये आप सबके साथ और सहयोग के बगैर संभव नहीं हो सकता। मैं आप सबसे यही कहने आई हूँ कि आप सब इसी प्रकार अपना स्नेह और समर्थन बनाते रहिए और आए हुए सभी साथियों को मैं पुनः आज के इस अवसर पर इतनी बड़ी संख्या में यहाँ पर उपस्थित होने के लिए और बहुत देर तक प्रतीक्षा करने के लिए, लंबा रास्ता था, मैं कई जगह कार्यकर्ताओं से मिलती, स्वागत कराती हुई आपके बीच में पहुंची, काफी लंबे समय से आप सब प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो पुनः आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इस उम्मीद के साथ, इस आशा के साथ इसी प्रकार आप सब अपना दल को आगे बढ़ाने का काम करेंगे और आने वाले चुनाव दो हज़ार बाईस में हम सब मिलकर इस चुनावी जंग को फतेह करेंगे और अपना दल को एक बेहतरीन और बड़े स्वरूप में, बड़े आकार में उत्तर प्रदेश की आम जनमानस के सामने पेश करने का काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। नमो बुद्धाय। जय अपना दल।
सम्मानित साथियों, आप लोग थोड़ा शांति का योगदान दें। मेरा अभी हमारे जिला अध्यक्ष जी जो बस्ती के हैं, अभी अध्यक्ष जी दो मिनट रुक जाइए, ज्वाइनिंग है।